Kokku TV.
कुत्ते ने गधे की मदद की। मुत्तू नाम का धोबी रामपुर गांव में रहता था। वह केवल काले दिवसों पर अपने द्वारा पाले गए गधे को खाना खिलाता है। अरुण का कुत्ता टॉमी और गधा दोस्त है जो अगले घर में रहते हैं। एक रात मुत्तू सो रहा था, तभी एक चोर वहां आया और मुत्तू का रुपयों का बैग चुरा लिया। गधा उचित भोजन के बिना थक गया था, इसलिए गधा चोर को पकड़ नहीं पाता। तब टॉमी ने चोर को देखा और चोर को खदेड़ दिया। चोर टॉमी से डर गया, पैसे की थैली गिराकर भाग गया। टॉमी पैसे की थैली लाया। क्या मेरा मनी बैग गायब है? अरे गधे, तुम यही हो? क्या आप नहीं जानते कि पैसे की थैली कौन ले गया? एक चोर ले गया और भाग गया। तुमने मुझे जगाए बिना क्या किया? देखो मैं तुम्हारे साथ क्या कर रहा हूँ। मुत्तू ने गधे को छड़ी से मारने के लिए हाथ उठाया। सर साहब, गधे को लात मत मारो, यह आपका मनी बैग है। मैंने चोर को भगाया और पैसे की थैली ले ली। तभी अरुण वहाँ आ गया। आप गधे को रोज नहीं खिलाते, आप तभी खिलाते हैं जब गधा काम करता है। तो गधा चोर को कैसे पकड़ता है? जब वह बिना भोजन के थक जाता है। हमें अपने पशुओं को रोज चारा खिलाना पड़ता है। अरुण, मेरी गलती है, अब से मैं रोज गधे को खाना खिलाता हूँ। इस कहानी से हमें जो सीखते हैं वह यह है कि हमें उन जानवरों को खाना खिलाना चाहिए जिन्हें हम व्यवसाय के लिए पालते हैं, भले ही वे काम नहीं कर रहे हैं। बेबी हाथी और तोता। एक जंगल में हाथी और एक छोटा हाथी घूम रहा था। हाथी का बच्चा नहाकर तालाब में खेलने लगा। एक तोते ने अंडे देने के लिए पास के पेड़ में घोंसला बनाया था। फिर तेज हवा चली, तोते का घोंसला तालाब में गिर गया। हाथी के बच्चे ने घोंसला फेंका और खेला। हाथी का बच्चा, हाथी का बच्चा, जो मेरा घोंसला है इसे लेकर पेड़ पर लगाइए। क्यों, यह तुम्हारी जरूरत है? हाथी के बच्चे घोंसला तोते को नहीं दिया गया था। घोंसला पानी में डूबा हुआ था। तोता भी उदास होकर उठ गया। हाथियों का झुंड वहां से चला गया। रास्ते में गन्ने के पौधे थे। हाथी का बच्चा गन्ने के बागन के पास गया। अन्य हाथी बच्चे हाथी को देखे बिना ही बहुत दूर चले गए।
हाँ, गन्ना स्वादिष्ट है, हम सब कुछ खा लेंगे। तभी माली आ गया। उसे देखकर हाथी का बच्चा डर गया और भाग गया।
तुम कहाँ हो माँ और पिताजी? मुझे रास्ता नहीं पता, मैं क्या करूँगा?
हाथी का बच्चा उत्सुकता से इधर उधर भागा। तभी वहां एक तोता उड़ गया। हाथी का बच्चा, आप चिंतित क्यों दिख रहे हैं?
मेरी माँ और पिताजी को रद्द किया गया था, मैं उनके साथ जाना चाहता हूँ।
मुझे पता है कि तुम्हारे माँ और पिताजी कहाँ हैं, मेरे पीछे आओ।
ठीक है, मैं आ जाऊंगा।
हाथी का बच्चा तोते का पीछा करता था। कुछ ही दूरी पर हाथी थे। हाथी का बच्चा खुशी खुशी उनके पास गया।
माँ, माँ, यह तोता मुझे अपने साथ ले आया। आपने तोते को घोंसला दिए बिना ही उसे डुबो दिया, लेकिन तोते ने आपकी मदद की है। इसी तरह आपको दूसरों की मदद करनी चाहिए। ठीक है माँ, मैं ऐसा ही करूँगा।
बुलेट सांड। पुदुक्कोट्टई कैकरुची एक खूबसूरत गांव है। हाल ही में आलंगनलूर जल्लीकट्टू प्रतियोगिता में कैकरुची बुलेट सांड ने पुरस्कार कार जीती। अरुण और उसके माता पिता ने प्यार और बहादुरी से बैल को पाला। एक रात एक चोर अरुण के पिता का सेलफोन चुरा लेता है और भाग जाता है। बुलेट बैल ने देखा और चोर का पीछा किया। कौन सा बैल हमारा पीछा कर रहा है? जब बैल हमारा पीछा करे, अगर हम लेटने का नाटक करें, यह हमें नुकसान नहीं पहुंचाएगा। चोर ने सोने का नाटक किया।
आइए, सुनिश्चित करें कि अरुण के आने तक वह भाग न जाए।
क्या बुलेट बुल गायब है? अरुण, हमारा बैल गायब था, मेरा सेलफोन लाओ। पापा, आपका सेलफोन गायब है। क्या मेरा सेलफोन गायब है? मुझे पिताजी का सेलफोन मिल जाएगा। टॉमी को बदबू आ रही थी जहां फोन था। अरुण टॉमी के साथ गया। कुछ ही दूरी पर एक बुलेट सांड था। टॉमी बैल के पास गया। वहां अरुण और टॉमी ने चोर को बुलेट बैल द्वारा पकड़े और पहरा देते देखा। टॉमी, यहाँ पिताजी का सेलफोन है। पापा, पापा, आपका सेलफोन यही है। अरुण, वही रहे, मैं आऊंगा।
हम बैल द्वारा अच्छी तरह पकड़ लिए गए। अगर हम भाग गए तो बैल हमें मारेगा। अब क्या करें? पापा, आपका सेलफोन इसी चोर ने चुराया है। हमारे बुलेट बैल ने ही पीछा किया और उसे पकड़ लिया। इस कहानी से हमें क्या सीख सकते हैं? हमारे पालतू जानवर हमें और हमारे सामान को शिकारियों से सुरक्षित रखते हैं। आपको यह कहानी पसंद आई? हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।
मछुआरा और मटन वाला। चरण एक मछुआरा था। वो नदी से मच्छी पकड़कर पास वाले गांव के एक कसाई को बेचता था।
सुनो जी, जरा इन मछलियों का वजन करो।
गौतम ने मछलियों को तौला। यह 6 किलो मछली है, तो यह रहा तुम्हारा पैसा। चरण रोज मछली पकड़ता था और उसे मटन व्यापारी गौतम को बेचता था। ठीक है चरण, तुमने हमेशा की तरह मछलियां ला कर दे दी, लेकिन आज मुझे 5 किलो ज्यादा चाहिए। क्या तुम लाकर दे सकते हो?
जरूर ला कर दूंगा, और मुझे भी आज 5 किलो मटन चाहिए।
ये लो तुम्हारा 5 किलो मटन।
मैं घर जाके मछलियां लेकर आता हूँ। दिव्या, आज गौतम ने 5 किलो मच्छी ज्यादा मंगवाई है।
हमारे पास तराजू तो है, लेकिन वजन नहीं है, तो हम 5 किलो मच्छी कैसे तोलेंगे?
आज मैंने 5 किलो मटन लाया है, तो हम उसे वजन जैसा इस्तेमाल कर मच्छी तौल सकते हैं।
चरण ने मटन को एक पलड़े पर रखा और दूसरे पलड़े पर मच्छी को मटन के बराबर तौला। वो मछली लेकर मटन की दुकान के पास पहुंचा।
ये लो तुम्हारे 5 किलो मच्छी।
क्या मेरा 5 किलो मच्छी और मटन तैयार है? ये लो तुम्हारा मटन। मछली का वजन करते समय वो तो 4 किलो हो गया।
अरे भाई चरण, मछलियों का वजन इतना कम क्यों है? मैंने घर पर तराजू की एक पलड़े पर तुम्हारा 5 किलो मटन रखा और मछलियों को दूसरी पलड़े पर रखा और बराबर वजन में तौल कर यहाँ लाया। मुझे लगता है कि इसके पीछे गौतम का हाथ है। शायद उसने मटन को तौलते समय भी कुछ हेरा फेरी की होगी। गौतम, इस मटन को जरा फिर से तौल सकते हो?
जी, लेकिन मटन का वजन तो बराबर ही है।
वो देखा जाएगा, पहले तुम उसको फिर से तोलो।
गौतम ने मटन का वजन किया और वो सही यानी 5 किलो था।
पापा पापा इधर देखो, इस पलड़े पर चुंबक लगा है।
हरीश ने जब चुंबक हटाया तब मटन का वजन कम हो गया।
गौतम, आज तक तुम चुंबक से वजन घटाकर मटन बेचते आ रहे हो। हम में से कोई भी अब तुमसे कुछ भी नहीं खरीदेगा।
मुझे क्षमा कर दो, आज से मैं ईमानदारी के व्यापार करूंगा। इस कहानी से हम ये सीखते हैं कि हमें अपना काम हमेशा ईमानदारी के साथ करना चाहिए, नहीं तो वो काम लंबे समय तक नहीं चलेगा।
डिजिटल चोर। सुंदर अपना काम पूरा करके अपने घर लौट रहा था। तभी उसे वहां एक पेड़ से तेज आवाज सुनाई दी। सुंदर ने पहले कभी उस तरह की आवाज को नहीं सुना था। वो डर कर भाग गया।
भाई, मुझे लगता है कि हमारे गांव के पास वाले पेड़ पे एक भूत रहता है। जब मैं कल रात को घर लौट रहा था तभी मुझे उस पेड़ से तेज आवाज सुनाई दी।
सुंदर, उस पेड़ में कोई भूत नहीं होगा। चलो कल रात वहां जाकर देखते हैं।
अगले दिन सुशीला सब्जियां खरीद के लौट रही थी कि तभी उसे उस पेड़ से बहुत तेज शोर सुनाई दी और आकाशीय बिजली दिखाई दी। जब सुशीला ने यह देखा तो वो डर के मारे घर भाग गई। शिवा अपने खेत में पानी देने के लिए पानी लेके उस पेड़ के पास से गुजर रहा था। तभी उसे पेड़ से तेज आवाज आने लगी।
अगर तुम मेरे पास आओगे तो मैं तुम्हें खा जाऊंगा।
तुम मुझे क्यों खाना चाहते हो?
मैं अपने पीछे वाले घर पर पहरा दे रहा हूँ। इस घर में भूत है। मैं उन लोगों को खाऊंगा जो मेरी आज्ञा का पालन नहीं करेंगे।
तुम मुझे कुछ भी नहीं कर सकते।
शिवा ने उस पेड़ को चुनौती दी और उस पेड़ के तरफ जाने लगा। तभी वहां से बहुत शोर और प्रकाश आई। यह देखकर शिवा भयभीत होकर गांव के तरफ भाग गया। गांव में हर कोई मानता था कि उस पेड़ में एक राक्षस था और उसके पास वाले घर में एक भूत था। गांव वाले सब उस पेड़ के पास से जाने से डरते थे। तभी जगन ने गांव वालों का बातचीत सुना।
कोई भूत नहीं है, मैं खुद जाऊंगा और जांच पड़ताल करूंगा।
उसके बाद जगन पेड़ के पास गया। गांव के लोग थोड़ी दूर पर खड़े थे और डरे हुए थे। फिर पेड़ जोर से हिलने लगा, तेज आवाज भी आने लगी और बिजली की तरह रोशनी निकलने लगी। जगन पेड़ के पीछे गया। जगन ने पेड़ पर लगे बिजली के उपकरणों को देखा। जगन ने उस बिजली के उपकरण पर लगा हुआ बटन को दबाया। पेड़ ने हिलना बंद कर दिया। शोर और रोशनी भी बंद हो गई।
सब लोग यहाँ आओ।
बेशक इस घर में रहने वाले ने ही इस पेड़ का ये हाल बनाकर रखा है। चलो अंदर जाकर देखते हैं।
जब सब लोग घर के अंदर गए तब उन्होंने वहां एक चोर को देखा। वहां बहुत पैसे और सोने के गहने थे।
तुमको यह गहने और पैसे कैसे मिले?
मैंने इन सभी चीज़ों को पड़ोसी शहरों से चुराया है। लोगों को इस जगह से दूर रखने और ध्यान भटकाने के लिए मैंने कंप्यूटर और अलग अलग यंत्रों का उपयोग करके लोगों को यकीन दिलाया कि इस घर में और पेड़ में भूत हैं। मुझे माफ़ कर दें, मैं इन चीज़ों को खुद सही लोगों तक पहुंचा दूंगा।
तुम अपने कंप्यूटर के ज्ञान का गलत इस्तेमाल मत करो। इस ज्ञान का इस्तेमाल करके कोई अच्छा काम करो और इस समाज में सर उठा के चलो। तुम अपना ज्ञान का प्रयोग करके ठीक ठाक पैसा कमा सकते हो। तुम्हें ऐसे गलत काम करके और डर के नहीं जीना चाहिए।
आप सही बोल रहे हो, मैं वही करूंगा।
हम इस कहानी से यह सीखते हैं कि हमें अपनी ज्ञान का गलत इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। हमें अपनी ज्ञान का उपयोग हमेशा दूसरों की मदद करने में उपयोग करनी चाहिए।
पानी में चलने वाली मोटर बाइक। मदनपुर एक बहुत ही खूबसूरत गांव है, पर पिछले 2 दिनों में गरज और बिजली गिरने के साथ भारी बारिश भी हुई है। पूरा मदनपुर गांव बारिश के पानी से भर गया। गांव के सभी घरों में पानी घुस गया है। घर के लोग बाहर तक नहीं जा पा रहे थे। यहाँ तक भोजन और पानी के बिना वे सब काफी पीड़ित थे। तब सुरेश ने देखा,
बारिश की बाढ़ से यहाँ के तमाम लोग जूझ रहे हैं। मुझे उनकी मदद करनी चाहिए।
ऐसा सोचकर सुरेश ने अपनी मोटर बाइक को पानी के ऊपर जाने के लिए डिजाइन किया। मोटर बाइक की नाव पानी में चल पड़ी। वो पानी पर मोटर बाइक की नाव चलाता और फिर घर घर जाके लोगों को पानी और खाने पीने का सामान देता। उसने पानी में फंसी भेड़, गाय, कुत्ते, मुर्गी इन सब को भी वहां से निकाला और नाव पर लाद दिया। फिर उन्हें वो पहाड़ी इलाकों में ले गया।
भैया, आपने बारिश की बाढ़ में फंसे लोगों को बचा लिया। आपने उन्हें वो मदद भी दी जिसकी उन्हें जरूरत थी। बहुत बहुत धन्यवाद। आप कौन हैं?
महोदय, कुछ दिनों तक तो मैं चोर था, मुझे उसके लिए क्षमा करें।
पर अब मैंने अपना दिमाग लगाया और कुछ कंप्यूटर के ज्ञान का उपयोग करके ये मोटर बाइक बनाई है। मेरा मतलब है मोटर बाइक वाली नाव। अब मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं ऐसे ही अच्छे कर्म करूँगा आगे।
हाँ, आप अच्छी तरह बदल गए हैं बिल्कुल।
महोदय, मैं अब पड़ोस के शहर में काम कर रहा हूँ। मैंने अपनी मोटर बाइक को पानी पर जाने के लिए डिज़ाइन भी किया था। इसी से ही मैं लोगों को बाढ़ से बचा सका। तो बच्चों, इस कहानी से हम ये सीखते हैं कि यदि अवसर का सही इस्तेमाल किया जाए तो एक अपराधी भी अच्छा जीवन जी सकता है और कठिन परिस्थितियों में लोगों की मदद भी कर सकता है। ज़रूरी नहीं कि उसे हर हमेशा सज़ा दे के ही बदला जाए।